तो ऋषि सुनक की गवर्नमेंट ने स्पाउस वीजा के लिए मिनिमम इनकम रिक्वायरमेंट को काफी ज्यादा बढ़ा दिया था, बट अब लेबर पार्टी इस रूल में काफी सारे चेंजेस करना चाहती है। क्या चेंजेस करना चाहती है वो डिटेल में आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ, तो वीडियो को प्लीज एंड तक जरूर देखिएगा। Hello and welcome back to my channel Indian Couple in England. मैं हूं ट्विंकल और मैं वीडियोस बनाती हूं related to UK visa, UK immigration and UK lifestyle. तो अगर आप इंटरेस्टेड हो इनमें से किसी भी टॉपिक में तो please do subscribe to my channel. Video को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बहुत ही अच्छी और यूजफुल ऐप के बारे में बताना चाहती हूँ जिसका नाम है पे पेनी। तो अगर आप यूके में रहते हो, इनफैक्ट अगर आप यूरोप में रहते हो या कनाडा में रहते हो तो भी आप इस ऐप को यूज करके अपनी फैमिली को वापस इंडिया में पैसे ट्रांसफर कर सकते हो। जब मुझे यूके से पैसे ट्रांसफर करने थे इंडिया में अपने पेरेंट्स को, तो मुझे काफी ज्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी थी उस टाइम पे एक अच्छा ऐप ढूंढने के लिए, because most of the apps were charging me some amount. तो मुझे एक फीस देनी पड़ रही थी अपने पैसे ट्रांसफर करने के लिए जो मैं नहीं देना चाहती थी। But with Paypenny you will have to pay zero transfer fee. तो कोई भी आपको एडिशनल पैसे नहीं देने हैं, जितने आपको पैसे ट्रांसफर करने हैं आपको उतने ही करने हैं। कोई भी फीस, प्लेटफॉर्म फीस आपको नहीं पे करनी है पे पेनी के साथ। इसके साथ ही आपको बहुत ही अच्छे कन्वर्जन रेट्स मिल जाते हैं। तो आप गूगल करके जो आपको कन्वर्जन रेट्स दिखते हैं उससे भी ज्यादा अच्छे आपको कन्वर्जन रेट्स पे पेनी देता है। साथ में ही आपको मिलता है 24/7 का कस्टमर सपोर्ट। तो अगर आपको ऐप यूज करने में कोई प्रॉब्लम हो रही है, आपको पैसे ट्रांसफर करने में कोई प्रॉब्लम हो रही है, तो आप इनके कस्टमर सपोर्ट को रीच आउट कर सकते हो और अपनी प्रॉब्लम रिजॉल्व करवा सकते हो। Paypenny is available for both Apple and Android users. इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है और वहां पे आपको मेरा रेफरल कोड भी मिल जाएगा, तो प्लीज उसको यूज करके आप पे पेनी डाउनलोड कर सकते हो। ऋषि सुनक की गवर्नमेंट ने इमिग्रेशन को कम करने के लिए काफी सारे पॉलिसी चेंजेस किए थे और उनमें से एक मेजर पॉलिसी चेंज ये था कि जो स्पाउस वीजा की मिनिमम इनकम रिक्वायरमेंट है उसको 18,600 से बढ़ाकर कर दिया जाने वाला था 38,700। इसका बहुत ज्यादा अपोज किया गया था उस टाइम पे भी, जिसकी वजह से जो इसका इम्प्लीमेंटेशन है उसको फेज वाइज किया जाने लगा। मतलब इसको एकदम से नहीं बढ़ा दिया जाने वाला था, इसको स्टेप वाइज बढ़ाया जाने वाला था। इस पॉलिसी का जो पहला फेज था वो ऑलरेडी इंप्लीमेंट कर दिया गया है ऑन इलेवेंथ ऑफ अप्रैल 2024। तो इलेवेंथ ऑफ अप्रैल 2024 से जो स्पाउस वीजा की मिनिमम इनकम रिक्वायरमेंट है वो है 29,000 पाउंड्स। अब इसको नेक्स्ट फेज में बढ़ाया जाने वाला था to 34,000 by the end of 2024। But क्योंकि गवर्नमेंट चेंज हो चुकी है, लेबर पार्टी अब पावर में आ चुकी है, तो लेबर पार्टी इस रूल से बहुत खुश नहीं थी पहले भी और अभी भी वो खुश नहीं है काफी, इसलिए वो चेंजेस लाना चाहती है। The United Kingdom has paused its planned increase in the minimum income requirement for British national and permanent residents for bringing family members to this country.
This decision, which affects many Indian families, was confirmed by UK Home Secretary Yvette Cooper in a written statement to the House of Commons. The current annual income threshold of GBP 29,000 will remain unchanged until the Independent Migration Advisory Committee completes a review of the impact on families. तो जो मिनिमम इनकम रिक्वायरमेंट है उसको फ्रीज कर दिया गया है टू 29,000 पाउंड्स। मतलब जो सेकेंड फेज इंप्लीमेंट होने वाला था जिसमें जो मिनिमम इनकम रिक्वायरमेंट थी उसको बढ़ाया जाने वाला था टू 34,000, वो अब नहीं होगा। अब जो minimum income requirement spouse visa के लिए फ्रीज की जाने वाली है वो है 29,000 पाउंड। और साथ में ही मैक रिव्यू करने वाली है कि जो इंक्रीज किया जा रहा है मिनिमम इनकम रिक्वायरमेंट को, वो फैमिलीज को कैसे अफेक्ट करने वाली है। अब बहुत सारे लोग कंफ्यूज uh, हो जाते हैं between dependent visa and spouse visa. तो स्पाउस वीजा कंप्लीटली डिफरेंट है to dependent visa. Spouse visa में जो आपके पार्टनर है वो ब्रिटिश सिटीजन होने चाहिए। अगर आपके पार्टनर ब्रिटिश सिटीजन है तो आप स्पाउस वीजा के लिए अप्लाई करोगे। dependent visa उन लोगों के लिए होता है जिनके पार्टनर यूके में है on any other kind of visa like on skilled worker visa. Cooper emphasized the need for a thorough review, saying, To help ensure that we reach the right balance and have a solid evidence base for any change, I will commission the MAC to review the financial requirements in the family immigration rules. The minimum income requirement is currently set at GBP 29,000 and there will be no further changes until the MAC review is complete. ये खुद होम सेक्रेटरी ने अनाउंस किया है कि अब कोई फर्दर इंक्रीज नहीं होगा on the minimum income requirement for spouse visa. और ये बेसिकली इन्होंने इसलिए किया है क्योंकि ये जो इंक्रीज होने वाला था ये काफी ज्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट डालने वाला था ऑन फैमिलीज ऑफ यूके। अब मैक इसको फिर से रिव्यू करने वाली है, इस पूरी पॉलिसी चेंज को फिर से रिव्यू करने वाली है और मैक अब डिसीजन लेगी कि क्या इसको फर्दर इंक्रीज किया जाना चाहिए या नहीं। मैक इसका रिव्यू कब कंप्लीट करेगी इसके लिए अभी कोई भी टाइमलाइन नहीं दी गई है। मतलब ये इन नियर फ्यूचर ये जो मिनिमम इनकम रिक्वायरमेंट है ऑफ 29,000 पाउंड्स ये चेंज नहीं होने वाला है। Despite the change in government, many visa restrictions implemented by the previous Conservative administration, including those affecting overseas students and care workers' ability to bring dependents, remain in place until under the new Labour regime. Cooper remarked, This government strongly values the economic and academic contribution that international students make to this country, including those here on graduate visa, and that is why it is important to ensure that the system is effective and not open to abuse. इसके साथ ही होम सेक्रेटरी ने ये भी क्लैरिफाई कर दिया है कि बाकी जो रूल्स इंप्लीमेंट किए थे कंजर्वेटिव पार्टी ने to curb down the immigration वो अभी भी इन प्लेस रहेंगे। मतलब जो केयर वर्कर्स पे डिपेंडेंट्स को बैन किया गया था वो भी अभी रहेगा और स्टूडेंट वीजा पे भी डिपेंडेंट का बैन अभी भी रहेगा। इसमें कोई भी चेंज लेबर पार्टी नहीं करने वाली है। तो ये तो थी update regarding the minimum income requirement for spouse visa. अब बहुत सारे लोग ये भी पूछते हैं कि स्पाउस वीजा का प्रोसेसिंग टाइम क्या है, क्योंकि बहुत सारे लोगों के जो वीज़ा है वो डिले हो रहे हैं। तो स्पाउस वीज़ा का प्रोसेसिंग टाइम इस बात पर काफ़ी डिपेंड करता है कि आप विद इन यूके अप्लाई कर रहे हो या फिर आउटसाइड ऑफ यूके अप्लाई कर रहे हो। तो अगर आप यूके के बाहर से अप्लाई कर रहे हो, किसी और कंट्री से स्पाउस वीज़ा के लिए अप्लाई कर रहे हो, तो generally it should take around two to three months, दो से तीन महीने लग रहे हैं अभी स्पाउस वीज़ा आने में अगर आप किसी और कंट्री से अप्लाई कर रहे हो। आप स्पाउस वीज़ा की प्रायोरिटी सर्विस के लिए भी अप्लाई कर सकते हो अगर आपको इससे जल्दी अपना वीज़ा चाहिए। अगर आप प्रायोरिटी सर्विस के लिए अप्लाई कर रहे हो फ्रॉम आउटसाइड ऑफ यूके तो it is going to take रफली थर्टी डेज। अगर आप यूके से अप्लाई कर रहे हो स्पाउस वीजा के लिए तो it generally takes around six to eight weeks. इसके साथ ही आप सुपर प्रायोरिटी सर्विस के लिए भी अप्लाई कर सकते हो। Super priority service is only applicable for applicants inside the UK. तो अगर आप विद इन यूके में रहकर ही आप एक्सटेंशन के लिए सपोज अप्लाई कर रहे हो स्पाउस वीजा के लिए, तो आप सुपर प्रायोरिटी सर्विस भी ले सकते हो, जिसकी प्रोसेसिंग एक दिन में भी हो जाती है। अब अगर आपको ये नहीं समझ में आ रहा है कि हमारी प्रोसेसिंग टाइम स्टार्ट कब से होती है, तो जब से आप अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल करते हो आपकी प्रोसेसिंग तब से स्टार्ट नहीं होती है। जब आप अपना बायोमेट्रिक जिस दिन आप सबमिट करते हो उस दिन से आपकी जो वीज़ा प्रोसेसिंग का आप ड्यूरेशन कैलकुलेट करते हो वो आप उस दिन से कैलकुलेट करना स्टार्ट कर सकते हो। अब अगर आपका स्पाउस वीज़ा दो तीन महीने बाद भी आपको नहीं कोई अपडेट मिला है होम ऑफिस से, तो आप होम ऑफिस को डायरेक्टली कांटेक्ट भी कर सकते हो अपडेट के लिए। In most of the situations home office आपको रिस्पॉन्ड करेगी विद इन रीजनेबल टाइम, आपको वो रिस्पॉन्ड कर देगी कि आपका जो वीज़ा है उसका स्टेटस क्या है। अगर होम ऑफिस नहीं रिस्पॉन्ड करती है तो आप एक फॉर्मल कंप्लेंट भी लॉन्च कर सकते हो अगेंस्ट द होम ऑफिस। जो फॉर्मल कंप्लेंट आप होम ऑफिस की वेबसाइट पर जाकर कर सकते हो। अगर स्टिल आपको कोई रिस्पॉन्स नहीं मिलता है और अगर आप यूके में हो तो आप अपने लोकल एमपी से भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो। मोस्ट ऑफ द एमपीज उनका एक्सेस होता है to home office and they can help progress your application. तो होपफुली आज का वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन बाय।